Hello everyone, welcome to my YouTube channel. आज इस वीडियो में हम आपको orthography part four problem solve करने वाले हैं। पिछले वीडियो में हमने आपको पार्ट थ्री प्रॉब्लम सॉल्व की है, सेम उसी की तरह हम आज प्रॉब्लम पार्ट फोर हम सॉल्व करके बताएंगे। ठीक है, पिछले वीडियो में एक छोटी सी हमसे मिस्टेक क्या हो गई है कि ये जो यही वाला हमने ऑर्थोग्राफी पार्ट थ्री में बताया था, ठीक है, इसी का लिखने में इसको हम बस तीस कर दिए हैं। ठीक है, मतलब यहाँ से यहाँ तक की जो चौड़ाई है, जबकि ये पंद्रह होना चाहिए, बस इतना ही का थोड़ा प्रॉब्लम हो गया है। तो आप इसको देख लीजिएगा, ठीक है, ये कोई खास मिस्टेक नहीं हुआ है। तो चलिए आज की वीडियो शुरू करने से पहले अगर हमारे चैनल को आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल और बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए ताकि मेरी वीडियो का हर नोटिफिकेशन आपके पास सबसे पहले पहुंचे। आज आज का जो क्वेश्चन है, आज का क्वेश्चन हमारा ये है, आज इसी को हम आपको थर्ड एंगल में मतलब ड्रॉ करके हम बताने वाले हैं। ठीक है, सबसे पहले जान लेते हैं फ्रंट और साइड और टॉप। जैसे कि फ्रंट हमारा ये हो गया, ठीक है, और साइड ये हो गया और टॉप ऊपर से हो गया। ठीक है, ऊपर से मतलब कि ऊपर से जब हम देखते हैं तो ये टॉप है, फ्रंट साइड और टॉप। सबसे पहले हमको फ्रंट ड्रॉ करना है, उसके बाद साइड ड्रॉ करना है, उसके बाद टॉप ड्रॉ करना है। तो आपको बताया था कि सबसे पहले एक हम horizontal line, sorry vertical line, एक सबसे पहले वर्टिकल लाइन हम ड्रॉ करेंगे और एक हॉरिजॉन्टल लाइन ड्रॉ करेंगे। ठीक है, हमने आपको ये भी बताया था कि दोनों लाइनों के मतलब दस दस का डिस्टेंस हमको दोनों तरफ से ले लेनी है। तो हमने दस दस का डिस्टेंस ले ले लिया है। अब हम चलेंगे ड्रॉ करने। ठीक है, ड्रॉ करेंगे और ध्यान रहे ये जब भी लाइनिंग करें फोर एच से ही लाइनिंग करें। तो चलिए हम ड्रॉ करना स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम ये जान लें कि ये जो इधर से देखने में जो ये फ्रंट व्यू है और इधर से देखने में साइड व्यू है, तो इतना बस ध्यान रहे कि ये जरूरी नहीं है कि फ्रंट व्यू जो इधर से है वो हमेशा इधर से रहेगा, ये अपना पोजीशन कभी भी बदल सकता है। हो सकता है कि कभी फ्रंट व्यू इधर से बता दे, ठीक है, लेकिन टॉप भी तो जो मतलब जो है सो हमेशा के लिए वही रहेगा, लेकिन जब बदलेगा तो फ्रंट व्यू और साइड व्यू बदलेगा, ये अपना पोजीशन कभी भी बदल सकता है। फ्रंट व्यू को अगर हम इधर से देखते हैं तो सबसे पहले हम इमेजिन करना है कि इधर से जब हम फ्रंट व्यू को देखेंगे तो कौन कौन सा पार्ट्स हमें दिखाई देगा। तो अगर जरा सा अगर इमेजिन करें, अगर इस व्यू को अगर ऐसे घुमा करके फ्रंट व्यू से अगर हम देखते हैं तो हमारा सबसे पहले ये वाला पार्ट दिखेगा और ये दिखेगा, ठीक है, ये वाला दिखेगा और थोड़ा सा ये दिखेगा, क्या क्योंकि ये तो स्लॉट है, जब भी दिखेगा मतलब ये आधा ही पार्ट दिखेगा, मतलब ये दिखेगा, ठीक है, यानी कि ये पार्ट दिखेगा और ये पार्ट दिखेगा और ये पार्ट दिखेगा। तो सबसे पहले इसको बनाने के लिए हम इसकी हाइट ले, ले मतलब हम ले रहे हैं, हाइट कितनी है, चालीस है। तो सबसे पहले यहाँ से हम चालीस ले लेंगे हाइट। तो हमने इसकी हाइट कितने ले ली, 40 की हाइट ले ली। अब फ्रंट की हाइट तो हो गई और साइड की हाइट हो गई, जितनी फ्रंट की साइड होगी उतनी भी साइड की भी हाइट होगी, ठीक है। अब क्या करेंगे, अब फ्रंट की जो ये चौड़ाई है ये कितनी की है, 60 की है, तो हम चौड़ाई सबसे पहले लेंगे 60, ठीक है। हमने हमको चौड़ाई 60 लेनी है, तो चौड़ाई 60 लेने के लिए स्केल को सही से रखेंगे और 60 पर एक डॉट कर लेंगे। और इसको इक्वल करने के लिए हम एक और 60 ले ले रहे हैं, ताकि ये जब भी लाइनिंग करें, आपको ये बताया था कि आर पार ही करें, आर पार करने के लिए इक्वल तो करना जरूरी है, तो इसको हम बराबर कर दे रहे हैं, क्योंकि फ्रंट जब बनेगा तो साइड तो जरूर बनेगा, तो, तो मतलब फ्रंट, फ्रंट बनाने के लिए साइड का भी आर पार ड्रॉ करना पड़ेगा। अब हमको यहाँ ध्यान देना है, ठीक है। जैसे कि ये वाला जो कॉर्नर है वो ए है, ध्यान दीजिएगा, बहुत अच्छे से समझ में आएगा आपको। ये वाला जो कॉर्नर है वो ये है, तो हमको यहाँ से ऊपर 10 जाना है, तो हमको यहाँ से भी ऊपर 10 जाना है, ठीक है। और जब हम जाएंगे यहाँ से 10 तो फिर हमको यहाँ से भी जाना होगा 10, यानी कि ये जो, ये जो लाइनिंग है, बीच का जो गैप है, ये पूरा ये फ्रंट में भी आएगा और साइड में भी आएगा, ठीक है। तो इसको पूरा आर पार हम लेंगे 10, ठीक है। तो हमने 10 का गैप ले लिया। अब ऊपर ध्यान देना है, अब ऊपर जैसे कि ऊपर से कितना आया है, ये 20 आया है, तो हम ऊपर से भी 20 ले लेंगे, ठीक है। ऊपर से 20 लेकर के, ठीक है, हम ऊपर से सब, सबसे पहले ऊपर से हम 20 ले ले रहे हैं। ऊपर से हमने 20 ले ली, यहाँ तक की 20 ले ली। अब हमें जब यहाँ से 20 ले लिया तो अब तो हमको नीचे आना है, तो जो ये वाला लाइन है ये कितने का होगा, जब हम यहाँ से यहाँ तक का गैप जब हमारा 10 का है तो ये लाइन 30 का होगा, तब ना 30 और 10 मिला करके 40 होगा इसकी पूरी हाइट। तो हम नीचे से ऊपर से नीचे आएंगे 10 और आर पार ही जाएंगे पूरा, ठीक है। तो इसको इक्वल करने के लिए हम कहीं पर भी, यहाँ पर चाहे नीचे कहीं पर भी एक और हम मतलब 20 का हम ले ले रहे हैं, ठीक है। अब हमारा जाकर के अच्छे से इक्वल होगा ये। ये हमने लाइनिंग कर दी। अब हमको फिर अब यहाँ ध्यान देना होगा, जब हमने यहाँ से यहाँ तक गया है, मतलब ये कितनी की हाइट ली है हमने, 10 के लिए है, तो यहाँ से यहाँ जाकर के एक ये मतलब ये जो लाइन है इसको भी हमको खींचना है, तो ये, ये हमको पता करना होगा कि ये कितने का होगा। तो यहाँ पर ध्यान दीजिए ये है 15 का, तो हम ऊपर फिर हम यहाँ से लेकर के यहाँ तक जाएंगे, ठीक है। हम यहाँ से लेकर के यहाँ तक 15 तक जाएंगे, यानी कि 15 एम एम माप लेंगे, ठीक है। 15 एम एम माप हम ले ले रहे हैं, ये हमारा हो गया 15। और इसको फिर हमको इक्वल करना है और एकदम आर पार ही खींचना है, तो हम यहाँ पर भी 15 ले ले रहे हैं। अब इसको आर पर मिला देंगे ताकि ये तो हमारा साइड में भी बनने वाला है।
हो गया। अब हमारा जा करके फ्रंट व्यू रेडी हो गया, यानी कि कंप्लीट हो गया। अब हमको चलना है साइड व्यू में, ठीक है। अब साइड व्यू बनाने के लिए सबसे पहले हम इसकी ये जो है चौड़ाई, ये चौड़ाई पता करेंगे कि चौड़ाई कितनी की है, ठीक है। तो इसकी चौड़ाई है 20 और 20 40, यानी कि यहाँ से लेकर के यहाँ तक की चौड़ाई 40 है। तो हम चौड़ाई 40 ले लेंगे साइड व्यू में। अब इसको हमको फिर इक्वल करना है, ठीक है, समानांतर में इक्वल करना है, तो हमको 40 लेकर के इसको हम आर पार खींच दे रहे हैं, ठीक है, हमने इक्वल कर दी। अब ज़रा हमको यहाँ ध्यान देना है साइड व्यू में, जैसे कि हम यहाँ से यहाँ तक की डिस्टेंस लिया है 10 एम एम, ठीक है, जो कि फ्रंट व्यू में है और साइड व्यू में आने वाला है। ऐसा बात नहीं कि ये सिर्फ फ्रंट व्यू में देखना है, हमको साइड व्यू में भी देखना है। तो हम हमारा ये यहाँ से लेकर के हो गया 10, तो हम यहाँ पर भी मान सकते हैं यहाँ से लेकर के हो गया हमारा 10। अब हमको ऐसे आना है, ठीक है, राइट में आना है, राइट में। तो राइट में कितना आएंगे हम, 20 एम एम। तो हमको राइट में 20 एम एम भी आ जाना है। और फिर ऊपर कितना जाना है, ये 15, ये 15 जाना है, यानी कि यहाँ से लेकर के यहाँ तक 15 जाना है। तो फिर यहाँ से 15 जाएंगे, ठीक है। तो सबसे पहले हम 20 पर डॉट लगा दे रहे हैं, ये हो गया 20 पर। जब हमको यहाँ से यहाँ तक 20 जाना है, ठीक है, तो हम और यहाँ से 15, तो, तो खैर ये तो हमने माप ले लिया है, 15 पहले ही से ले लिया, आप माप करके देख भी सकते हैं, ये ऑलरेडी 15 है, ठीक है। अब इसको हम इक्वल कर देंगे, इक्वल करेंगे तो इस सब आ जाएगा एक बार में ही सब। अब ये हमारा फ्रंट व्यू और साइड व्यू दोनों कंप्लीट हो गया। अब चलेंगे हम प्लान व्यू में, यानी कि टॉप व्यू में चलेंगे। ये हमारा फ्रंट व्यू हो गया, ये हमारा साइड व्यू हो गया। अभी आपको कुछ समझ में ही आ रहा होगा, जब इसको हम लाइनिंग करके जब एच बी से डार्क करेंगे तो आपको पूरी तरह से समझ में आ जाएगी। लेकिन एक बात है, अगर आप ऐसे बनाएंगे तो बहुत जल्दी ऑर्थोग्राफिक बनाना सीख जाएंगे। अगर इस, इस तरीके को अगर आप अपनाएंगे तो बहुत जल्दी ही आप बनाना सीख पाएंगे, क्योंकि ये जो फॉर्मूला है, ये जो ट्रिक है, ये बहुत ही आसान है और किसी को भी आ सकता है, कोई भी बना सकता है इस हिसाब से। अब हमको टॉप व्यू का मतलब कि हाइट पता करनी है, तो टॉप व्यू में भी हाइट हमारा 40 है, तो हम 40 ले लेंगे। यहाँ से हमने 40 ले लिया। फिर हमको इक्वल करना है, यानी कि सबको जो भी लाइन खींचे सबको हमें इक्वल करना है, तो यहाँ पर भी 40 ले लेंगे। अब इसको इक्वल करने के लिए हम स्केल रख के आर पार हम लाइनिंग कर देंगे, ठीक है। ये हो गया हमारा चालीस। अब ये जो टॉप व्यू है इसको हमको बीचों बीच भाग में डिवाइड कर देना है तो मैं वो कैसे, तो आप देख सकते हैं जब ये चालीस है तो आप यहाँ पर ध्यान मत दीजिए, नीचे देखिए, नीचे बीस बीस में दो भाग में बांटा गया इसको। ये जो स्लॉट है और ये जो प्लेट है, ठीक है, ये जो स्लॉट और ये वाला प्लेट, ये भी बीस है। भला ही लाइनिंग आपको बड़ा लगे, लेकिन यहाँ पर देखिए ये है बीस और ये भी है बीस, यानी कि दोनों बीस बीस का ही इक्वल होगा। तो सबसे पहले हम टर्म टॉप में हम दो डिवाइड कर दे रहे हैं बीस बीस का, ठीक है, ठीक है। अब इसको इक्वल करने के करने के लिए फिर एक और डॉट देंगे। हम जो भी लाइन करेंगे सबको इक्वल करना एकदम जरूरी है, ठीक है। इसमें कोई ज़्यादा परेशानी नहीं है, कोई ज़्यादा मेहनत नहीं है, बहुत ही कम टाइम में बना सकते हैं। देखिए मात्र दो से तीन लाइनिंग करी, हमारा टॉप व्यू कंप्लीट हो गया। तीन से चार लाइन में हमारा फ्रंट व्यू और साइड भी कंप्लीट हो गया। अब चलते हम एच बी से डार्क करके हम फिगर दिखाएंगे कौन कौन सी लाइनिंग हमको ऊपर की तरफ दिखानी है, कौन कौन सी मतलब दिखानी है, तब हम बताएंगे आपको। अब अब हमको सिर्फ डार्क कर देना। डार्क करने के लिए सबसे पहले फ्रंट भी दिखाएं दिखाएंगे। ये वाला बीस हो गया, ये चालीस और ये साठ, तो ये वाला बीस और ये चालीस और ये साठ, ठीक है। चलिए अब अब आपको दिखा दे रहे हैं, पूरा समझ में आ जाएगा आपको, ठीक है। आप देख सकते हैं जो जो लाइनिंग हमको दिखानी थी वो हमने आपको एच बी से डार्क करके दिखा दी, ठीक है। अब इसको चेक करने के लिए हम सबसे पहले ट्राई करेंगे, देखेंगे कि सही है या गलत है। तो उस, उसके लिए हम क्या करेंगे, यहाँ से जो ये वाला जो कोना है, ये वाला कोना, इसको हम यहाँ से मिलाएंगे। अगर सब अगर इक्वल इक्वल मिल जा रहा है, सब में अगर प्रतिच्छेद करते हुए निकल जा रही है, तो समझिए हमारा ऑर्थोग्राफिक सही है। दूसरा ये है कि हम चांद से चांद रख करके हम देख सकते हैं कि हमारा 45 डिग्री पर है या नहीं। अगर 45 डिग्री पर है तो हमारा सही है, अगर नहीं है तो गलत है। तो आप देखिए 50, 50 और 40 के बीच में एकदम मिल रहा है, यानी कि हमारा ऑर्थोग्राफिक सही है। तो इसको हम मिलान कर देंगे, ठीक है। अब बाकी क्या रह गया इसमें कि हमको डायमेंशन कर दें। तो डायमेंशन के लिए जब भी प्रयोग करें तो टू एच पेंसिल का ही प्रयोग करें। अब चलिए हम डायमेंशन करने जा रहे हैं। तो हमने अच्छे तरीके से डायमेंशन कर दी, ठीक है। अब जो जो एक्स्ट्रा लाइन बच रहा है उसको हम क्या करेंगे, मिटा देंगे, ठीक है। नहीं मिटाएंगे तो खैर कोई बात नहीं है, लेकिन है भी, अगर मिटा देंगे तो और भी अच्छा दिखेगा हमारा व्यू। ये हो गया हमारा फ्रंट, ये हो गया हमारा साइड और ये हो गया हमारा टॉप, ठीक है। आप अगर एग्जाम में जब भी बनाएं तो इसी तरीके को अगर आप अपनाएंगे तो बहुत ही बहुत ही मतलब जल्दी आप बना पाएंगे, बहुत कम से कम समय में आप ऑर्थोग्राफिक ड्रॉ कर सकते हैं। अगर कोई भी क्वेश्चन करना है, कोई भी क्वेश्चन पूछना है, ठीक है, अगर इसमें भी कोई आपको समझना है तो कमेंट कर सकते हैं, मैं फिर, फिर भी उसके लिए एक वीडियो बना करके अपलोड कर दूंगा। तो गाइस आज के लिए बस इतना ही, आ, हम फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय।